हेलो viewers, आज की वीडियो में हम सीखेंगे char ank ka bina hasil ka jod. इसके लिए हम लेते हैं चार अंक की संख्या, हमने ली चार हज़ार पाँच सौ तेईस और इसमें हम जोड़ेंगे पाँच हज़ार तीन सौ बयालीस। तो सबसे पहले हम इकाई के अंक यानी कि तीन और दो को जोड़ेंगे। तो सबसे पहले हमारा है ऊपर तीन, तो इस तीन के लिए हम खींच लेते हैं तीन लाइन, एक दो तीन, और नीचे इकाई का अंक है हमारा दो, तो इसके लिए हम खींच लेते हैं दो लाइन, एक दो, और गिनते हैं कि कुल कितनी लाइनें हो गई। तो एक दो तीन चार पाँच, यानी कि कुल हमारी कितनी लाइनें हो गई, पाँच। तो अब हम यहाँ इकाई के स्थान पर नीचे लिख देंगे पाँच। इसके बाद हम दहाई के अंक यानी कि दो और चार को जोड़ेंगे। तो सबसे पहले हमारा दो है, तो इस दो के लिए हम खींचते हैं दो लाइन, एक दो। इसके बाद दहाई का अंक है हमारा चार, तो इस चार के लिए हम खींच लेते हैं चार लाइन, एक दो तीन चार, और गिनते हैं कि कुल कितनी लाइनें हो गई, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी कि टोटल छः लाइनें हो गई। तो यहाँ हम दहाई के स्थान पर छः लिख देते हैं। इसके बाद हम सैकड़ा के अंक यानी कि पाँच और तीन को जोड़ेंगे। तो सबसे पहले है हमारा पाँच, तो इस पाँच के लिए हम खींच लेते हैं पाँच लाइन, एक दो तीन चार पाँच। इसके बाद है हमारा तीन, तो इस तीन के लिए हम खींच लेते हैं तीन लाइन, एक दो तीन, सॉरी, और इनको गिनते हैं कि कुल कितनी लाइनें हो गई, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, यानी कि टोटल हमारी हो गई आठ। तो यहाँ हम सैकड़े के स्थान पर लिख देंगे आठ। इसके बाद हम अंतिम हजार के अंक को जोड़ेंगे यानी कि चार और पाँच को। तो सबसे पहले हमारा चार है, तो इस चार के लिए हम चार लाइन खींच लेते हैं, एक दो तीन, चार और नीचे हमारा हज़ार का अंक है पाँच, तो इस पाँच के लिए हम खींच लेते हैं पाँच लाइन। एक, दो, तीन, चार, पाँच। अब इनको हम गिन लेते हैं कि कुल कितनी लाइनें हो गई। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और ये नौ, यानी कि टोटल नौ लाइनें हो गई। तो इस नौ को हम यहाँ हजार के स्थान पे लिख देंगे। तो इस प्रकार जो हमारा प्रश्न था चार हजार पाँच सौ तेईस और इसमें हमें जोड़ना था पाँच हजार तीन सौ बयालीस, तो इसका उत्तर क्या आया हमारा नौ हजार आठ सौ पैंसठ। आइए एक और उदाहरण से इसको समझने की कोशिश करते हैं। अब हमने जो अंक लिया वह है एक हज़ार पैंतालीस और इसमें हम जोड़ेंगे सात हज़ार छः सौ तैंतीस। तो इसमें भी ठीक हम वैसे ही करेंगे, पहले हम इकाई के अंक को जोड़ेंगे। ध्यान दीजिएगा, जब भी हम जोड़ करेंगे तो सबसे पहले हम इकाई के अंक को जोड़ेंगे। तो इकाई में पहले हमारा ऊपर का अंक है पाँच, तो ऊपर वाले पाँच के लिए हम खींच लेते हैं पाँच लाइन। एक, दो, तीन, चार, पाँच। फिर नीचे इकाई का अंक है तीन, तो इस तीन के लिए हम खींच लेते हैं तीन लाइन। एक, दो, तीन। और इनको अब मिला के गिन लेते हैं कि कुल कितनी लाइनें हो गईं। तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, यानी कि टोटल कितनी लाइनें हो गई आठ। तो यहाँ हम इकाई के स्थान पे आठ लिख देंगे। इसके बाद हम दहाई के अंक यानी कि चार और तीन को जोड़ेंगे। तो सबसे पहले हमारा चार है, तो इस चार के लिए हम खींच लेते हैं चार लाइन। एक, दो, तीन, चार और फिर दहाई का अंक नीचे हमारा है तीन, तो इस तीन के लिए हम खींच लेते हैं तीन लाइन। एक, दो, तीन। और इनको अब गिन के देखते हैं कि कुल कितनी लाइनें हो गईं।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, यानी कि टोटल सात लाइनें हो गई। तो अब हम यहाँ दहाई के स्थान पे लिख देंगे सात। इसके बाद हम सैकड़ा के अंक यानी कि जीरो और छः को जोड़ेंगे। तो सबसे पहले हमारा सैकड़ा का अंक है जीरो, और जीरो का मतलब होता है कुछ भी नहीं, तो इसलिए क्या करेंगे, यहाँ हम कुछ भी नहीं लिखते हैं। अब नीचे हमारा क्या है, छः, तो चूँकि यहाँ जीरो है तो इसके लिए हमने कोई लाइन नहीं खींची, और नीचे हमारा है छः, तो छः के लिए अगर हम छः लाइन खींचेंगे तो गिनने के बाद भी छः ही आएगा, तो यहाँ हम छः लिख देते हैं। या हम सिंपल भाषा में कहें तो किसी भी संख्या में जीरो को जोड़ने पे वही संख्या आएगी। तो इस प्रकार जब हम जीरो में छः को जोड़ेंगे तो क्या आएगा, छः, तो यहाँ हम छः लिख देते हैं। इसके बाद हम हजार के अंक यानी कि एक और सात को जोड़ेंगे। तो सबसे पहले हमारा है एक, तो इस एक के लिए हम खींच लेते हैं एक लाइन, और इसके बाद है हमारा सात, तो इस सात के लिए हम खींच लेते हैं सात लाइन। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, और गिनते हैं कि कुल कितनी लाइनें हो गई। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, यानी कि टोटल हो गई आठ लाइनें। तो यहाँ हम हजार के स्थान पे आठ लिख देते हैं। तो इस प्रकार एक हज़ार पैंतालीस में सात हज़ार छः सौ तैंतीस को जोड़ने के बाद हमारा उत्तर क्या आएगा, आठ हज़ार छः सौ अठहत्तर। तो ये दो अभ्यास प्रश्न हैं, इनके उत्तर आप कमेंट में ज़रूर दें ताकि हमें भी मालूम चले कि आपको कितना फ़ायदा हुआ। बाकी अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना भूलें। मिलते हैं ऐसे ही ज्ञानवर्धक अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।